देखिए, ऐसा नहीं है कि सिर्फ हमने ही chinese खाने पे अपना ठप्पा लगाया। chinese खाना जहाँ जहाँ गया है हर कंट्री ने उसके ऊपर ठप्पा लगा दिया। अब जैसे जब chinese खाना अमेरिका गया तो American Chinese is a genuine cuisine, General Tso's chicken या फिर अमेरिकन कुंग पाओ या फिर अमेरिकन chopsuey, जो कि चाइना से अमेरिका गई, फिर अमेरिका से हिंदुस्तान आके फेमस हो गई। अमेरिकन chopsuey बनाने वाले हैं जी, मिलते हैं उस तरफ।
Rolling and action.
बहुत सिंपल है ये, देखो सब्जियों के लच्छे काटने, जूलियन काटने, ठीक है। उसमें कुछ सब्जियां जो है वो कंपलसरी हैं, कुछ सब्जियां जो हैं वो आ जा सकती हैं। तो ये तो है कंपलसरी सब्जियां जो कि हर देसी chinese खाने का बेस है, ठीक है ना जी। इनके करते हैं जूलियन, कटिंग से शुरू करते हैं। और जैसा मैं हमेशा कहता हूं कि chinese खाने में 80 to 90% time जो है वो कटिंग में जाता है और मात्र और मात्र 10 से 20% टाइम कुकिंग में जाता है। आप थोड़ा सा अगर आपको फैशनेबल बनना है, थोड़ी फैशनेबल सब्जी भी डाल सकते हैं बीच में, ज़्यादा नहीं। ये सिर्फ फैशन वाली सब्जी है, यूँ समझ लीजिए कि एक्सेसरी है जी। मेन सब्जियां जो हैं वो आपका ड्रेसिंग सेंस है और ये जो है पाउडर बिंदी है बस, ठीक है। पाउडर बिंदी कट रही है अभी, ये भी ऑप्शनल है। अभी इसमें ना मैं थोड़ा चीट करूंगा, थोड़ी सी जिंजर मैं जूलियन रखूंगा और उसको अपनी सब्जी के साथ में मिक्स कर दूंगा, ठीक है। ये वाली जिंजर जो है वो ताजगी देगी, फ्रेशनेस देगी। हम लोग इंग्लिश में बोलते हैं ना पेपरीनेस, पेपरीनेस देगी डिश को। और बाकी जिंजर जो है वो मैं चॉप कर लूँगा। अब भी अनियन, एक प्याज, गोभी कौन डालेगा रणवीर बराड़, ये लो गोभी भी डाल देते हैं। मैंने कहा ये मेरी आदत बड़ी ख़राब है, ये एक पोर्शन वाला काम नहीं कर सकता मैं। फिर लोग बोलते हैं कि रणवीर जब बनाता है तो इतना सारा बनाता है, क्वांटिटी नहीं बताता। क्वांटिटी क्या बताएगा, क्वांटिटी के लिए रेसिपी देख लो। यहाँ तो रणवीर लगा हुआ है लंगर बनाने में। <laughs> अभी क्या करना है, बॉइल्ड नूडल लेना है, ठीक है जी। बॉइल्ड नूडल को नमक के पानी में बॉईल करना है। और सेफ्टी के लिए थोड़ा नमक मैं और डाल रहा हूँ, देखिए थोड़ा कॉर्न स्टार्च, ठीक है। अभी लेना है तेल। बहुत सिंपल है जी, बहुत सिंपल। मेन चीज़ क्या है ना, जो प्रोसेस, जो स्टेप्स मैं फॉलो कर रहा हूँ वो करिए। पहले नूडल फ्राई करके रख लीजिए, हाँ, क्योंकि आप सब्जी अगर पहले बनाएंगे तो सब्जी जो है उसका टेक्सचर ख़त्म हो जाएगा, मतलब वो घर वाली सब्जी की तरह एकदम मिशी मैशी बन जाएगी। सब्जी में टेक्सचर होना चाहिए, क्योंकि ये जो डिश है ना, ये टेक्सचर की डिश है। सब्जियों में क्रंच होना चाहिए, noodles में क्रिस्पीनेस होनी चाहिए, सॉस से वो धीरे धीरे सॉगी होंगी। तो अगर आप सब्जियां वब्जियां पका के रख लेंगे, उसके बाद नूडल शुरू करेंगे तो आप बनाने जाएंगे chopsuey, बन जाएगा एक मिश मैश हलवा और आप कहेंगे रणवीर आपने बताया नहीं। नूडल को दबाना नहीं है जी, नूडल को खिलाना है। तेल गरम रखना है, अगर तेल ठंडा रह गया तो नूडल तेल पी जाएगी, आप बनाने जाएंगे अमेरिकन chop suey, बन जाएगी ऑयली chop suey और आप अपने आप तेल ठंडा हो जाएगा फुल एकदम। The oil has to be, जलाना नहीं है तेल, but the oil has to be really hot. एक ट्रिक और है, कभी भी chopsuey फ्राई करें ना तो तेल गारंटेड ठंडा होगा, इसलिए साइड में गरम तेल रखें स्टैंड बाय पे, वापस से उसके ऊपर डालने के लिए। हम तो जैसे यहाँ पर आप देखिए, ये साइड में जो तेल है ना, ये इसीलिए पड़ा हुआ है कि जैसे ही तेल ठंडा होगा मैं इसके ऊपर डाल दूंगा, वरना chopsuey में टेक्सचर नहीं आएगा, फिर वो फूलेगी नहीं। ये गरम तेल लिया, ये लीजिए। एक और डिश होती है pan fried noodles. Pan fried noodles में क्या होता है कि तेल बहुत कम जाता है, सिर्फ ऊपर से noodles के इस गुच्छे को क्रिस्पी किया जाता है, अंदर से वो नरम रहता है, और उसके ऊपर ये सब्जी डाल दी जाती है, कोई भी सब्जी डाल दी जाती है, उसे पैन फ्राइड noodles कहते हैं। यानी कि पैन फ्राइड noodles जो है वो chopsuey की मौसेरी बहन है, ठीक है। लेकिन नूडल पूरी क्रिस्प नहीं होती, बाहर से क्रिस्पी और अंदर से नरम। ये लीजिए। अब आ जाते हैं सब्जी बनाने पे। वॉक को पहले हल्का सा सीजन कर लिया, तेल के साथ घुमा लिया। उसे दो चीज़ होती हैं, एक तो तेल का तापमान बन जाता है, वॉक का तापमान बन जाता है, दूसरा एक बेसिक सीजनिंग हो जाती है वॉक की। और अब धनिए की डंडी, आप चाहें तो सेलरी यूज़ कर सकते हैं, लेकिन अगर सेलरी नहीं है तो धनिए की डंडी काट के रख लें। ये सेलरी है, ठीक है जी, इतनी लंबी लंबी आएगी सुपर मार्केट में, you can find it. अगर नहीं मिलती है तो धनिया की डंडी है, बढ़िया सब्स्टिट्यूट है। मेरे को धनिया की डंडी ज़्यादा मज़ा आता है। मैं देखा कितने अच्छे से खा रहा हूँ आज, एक एक चीज़ बता के, ना कोई मजाक ना कुछ। और शुरू करो अंताक्षरी। अंताक्षरी शुरू करने से पहले सब कुछ निकाल के रख लो, क्योंकि सब्जी जो है वो टाइम देगी नहीं। chinese खाने में अपने सामने मीज़ा प्लास रखें कुकिंग करने से पहले, वरना आप यहाँ से वहाँ गए और वो जो हम टेक्सचर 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 कर रहे हैं वो लूज़ हो जाएगा। ठीक है जी, ये लो जी, तड़का नहीं लगाना है। <laughs> सोया सॉस ज़्यादा नहीं, कलर काला हो जाएगा। कलर जो है वो ज़्यादा रेडिश ऑरेंजिश की तरफ रहना चाहिए। अगर आप अमेरिकन chopsuey बना रहे हैं तो टोमेटो केचप ज़्यादा, हॉट सॉस कम, लगभग 3:1 का रेशियो। अगर आप chinese chopsuey बनाना चाहते हैं तो फिर उल्टा हो जाएगा, 3 part spicy sauce, only 1 part ketchup. Soya sauce डालने के बाद उसको चलाना बहुत ज़रूरी है और गैस फुल होनी चाहिए। क्या बोलता हूँ मैं कि chinese खाना हमेशा मिलिट्री हीट में, लश्करी गर्मी में बनना चाहिए chinese खाना, लश्करी गर्मी, ठीक है ना जी। मिलिट्री हीट नहीं याद रहेगा तो लश्करी गर्मी तो याद रहेगा। इसमें फिर स्टॉक या पानी पहले थोड़ा, ये लो जी। सब्जियों का कचुम्बर नहीं निकलना चाहिए, जैसे मैं हमेशा बोलता हूँ, सब्जियों का कलर और उनका क्रंच जो है वो मेंटेन रहना चाहिए। केचप जो है उसकी खटास मिठास को बढ़ाने के लिए थोड़ी सी शक्कर, एंड डन। जैसे ही उबाला आया उसके बाद टाइम वेस्ट नहीं किया, तुरंत हमने डाल दिया अरारोट का पानी, कॉर्नस्टार्च वाटर, स्लरी कुछ भी बोल सकते हैं उसको। और ये होने के बाद लास्ट में सेलरी या फिर धनिया की डंडी। मैं लास्ट में इसे लाता हूँ कि it just adds that last zing of freshness, एकदम से वो जो ताजगी की भरमार। अब ये प्रोग्राम जो है ना, ये हमेशा लास्ट मिनट होना चाहिए, सॉस और सब्जी डालने वाला, because जैसे ही आप डालेंगे नूडल हो जाएंगे सॉगी, खाने में नहीं आएगा मज़ा। और बाकी तो आपको अब पता ही है, है ना, कि मेरे मुंह से ही सुनना है। Simple, easy, no rocket science. हम लोग गोवा में रहते थे ना, तो वहाँ पर एक बिल्कुल रेडी लगाता था football ground, Calangute football ground के बगल में, पता नहीं अभी लगाता है कि नहीं लगाता है। और सबसे ज़्यादा उसकी chopsuey के लिए नारे लगते थे। हाँ, लोग मैच ख़त्म करते थे उसके बाद chopsuey खाने आते थे। और ना ये अमेरिका वालों को पता होगा, ना ये चाइना वालों को पता होगा, लेकिन हमको पता है। तो आपको नारे लगाने की ज़रूरत नहीं है, सिर्फ chopsuey बनाने की ज़रूरत है। रेसिपी आपके पास है। और गोवा जाएँ तो वो कालंगुट फुटबॉल ग्राउंड के लेफ्ट हैंड साइड में, एक्चुअली जब जाएंगे तो राइट हैंड साइड में chopsuey ज़रूर खाएं।